हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं Sai Techvision YouTube Hindi channel. मैं हूं संजय, स्वागत करता हूं आप सभी का। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं all in one printer के बारे में। आप लोगों के काफी सारे कमेंट आ रहे हैं कि जब भी हम लोग प्रिंटर लेने जा रहे हैं तो कंफ्यूजन हो जा रहा है, क्योंकि all in one printer का कुछ रेंज ऐसा है जिस रेंज के अंदर कई सारी कंपनियों के प्रिंटर आ जा रहे हैं, जैसे HP, Canon, Brother और एप्सन। ये चार कंपनियां ऐसी हैं जो भारत के लगभग हर जिले में, हर मार्केट में आपको देखने को मिल जाएंगी। और इन चारों कंपनियों के all in one printer के फीचर्स हैं वो एक जैसे दिखने में आते हैं और जो प्राइसेस सेगमेंट है वो भी लगभग लगभग एक ही है। यानी कि इस वीडियो के अंदर जो मैं प्रिंटर सेलेक्ट किया हूं वो सारे प्रिंटर इन चारों कंपनियों के all in one printer हैं और इन चारों का जो रेंज है, जो प्राइस रेंज है, वो दस हजार और ग्यारह हजार के बीच में इधर उधर वेरी कर रहे होते हैं। कभी किसी का थोड़ा ज्यादा, कभी किसी का कम, कभी कोई थोड़ा सा ऊपर तो कभी कोई थोड़ा सा नीचे, लेकिन दस और ग्यारह हजार रुपए के आसपास ही बने रहते हैं। तो जब भी आप एक ऑल इन वन लेने जाते हैं तो चारों कंपनियों में आप कंफ्यूज हो जाते हैं, क्योंकि दुकानदार के पास जो होता है उसे ही वो प्रमोट करने की कोशिश करता है। तो आप कंफ्यूज हो जाते हैं कि आखिर में इसमें से सही कौन सा है। प्राइस लगभग वही है, वर्क लगभग वही है, मॉडल डिजाइन का फर्क है, लेकिन हमें तो परफॉर्मेंस चाहिए, तो इसमें से कौन सा लें। इसी कंफ्यूजन को हम दूर करेंगे इस वीडियो के अंदर। बिल्कुल भी आप इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहें और अगर वीडियो पसंद आती है तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कर दिया करें। आपका लाइक हमारे लिए बहुत बड़ा मोटिवेशन का काम करता है। तो एक्चुअली इन सब में कंपेरिजन के लिए कुछ खास पॉइंट्स पर हम बात करेंगे। अगर उन पॉइंट्स की बात करें, फंक्शनलिटी की अगर हम बात करें तो इन चारों प्रिंटर की फंक्शनलिटी बिल्कुल एक ही है, यानी प्रिंट, कॉपी और स्कैन, यानी ऑल इन वन इन सारे प्रिंटर में आपको मिलना है। कनेक्टिविटी की बात करें तो इन चारों को ही मैंने यूएसबी वाला लिया हुआ है, क्योंकि एक ही प्राइस रेंज में हम बात करने की कोशिश किए हैं। वाईफाई वाले नहीं हैं, ये चारों के चारों यूएसबी कनेक्टिविटी वाले हैं। पेज सपोर्टेड की अगर हम बात करें तो चारों के चारों A four, A five, A six, D L और इन्वेलप को सपोर्ट करेंगे। चारों के चारों में ये सारे पेपर जो है सपोर्ट करेंगे। लेकिन अब जो डिफरेंस है वो है प्रिंट स्पीड की, जिस पर हम लोग बात करने वाले हैं। इस पॉइंट को आप खास करके, अब जो दो तीन पॉइंट बनेंगे उसको खास करके आप ध्यान देंगे, यहीं पर आपको डिफरेंसेस नजर आने वाला है और वो डिफरेंसेस एक बहुत बड़ा डिफरेंसेस है।
अगर हम सबसे पहले HP के प्रिंट स्पीड की बात करें तो यहां पर हम लोग ले रहे हैं पीपीएम, यानी पेज पर मिनट। एक मिनट में कौन सा प्रिंटर कितना पेज प्रिंट करेगा। तो सबसे पहले अगर हम बात करें HP की, तो HP यहां पर 7.5 पेज ब्लैक एंड व्हाइट करेगा और 4.5 पेज कलर प्रिंट करेगा। तो यह है इसकी स्पीड। यहीं पर अगर हम Canon की बात करें तो 8.8 पेज ब्लैक एंड व्हाइट प्रिंट करेगा और 5 पेज कलर पेज प्रिंट करेगा। यहां पर देखेंगे तो HP से थोड़ा सा स्पीड ज्यादा Canon की है। उसके बाद अगर हम Brother की बात करें तो यह ब्लैक एंड व्हाइट 28 पेज प्रिंट करेगा और कलर 11 पेज प्रिंट करेगा। यहां पर बहुत ज्यादा डिफरेंस हो गया आपका स्पीड का। उसके बाद अगर हम एप्सन की बात करें तो Epson black and white 33 page करेगा, यानी 33 पेज करेगा और 15 पेज कलर प्रिंट करेगा। यानी इन चारों में अगर हम देखें तो स्पीड एप्सन का बहुत ही ज्यादा है, Brother का उससे थोड़ा सा कम है। लेकिन सिर्फ प्रिंट को ध्यान रखते हुए ये जरूरी नहीं है ये कह देना कि एप्सन सबसे बेस्ट प्रिंटर है। आपके काम के हिसाब से कौन सा बेस्ट प्रिंटर हो सकता है उस पर भी हम आएंगे, बस ध्यान से देखते रहिए। कंपैरिजन सारा देख लेते हैं, उसके बाद हम देखते हैं कि आपके लिए कौन सा बेस्ट प्रिंटर हो सकता है। उसके बाद हम अगला पॉइंट पे बात करते हैं पेज यील्ड, यानी एक बार जब आप पूरा टैंक को फुल करेंगे तो कितने पेजेस निकलेंगे। तो सबसे पहले हम HP की अगर बात करें तो HP ब्लैक एंड व्हाइट 6000 पेज निकालेगा एक बार अगर टैंक फुल करते हैं तो, और 8000 कलर निकालेगा, क्योंकि कलर के अंदर तीन टैंक होते हैं, तीनों टैंक मिक्स करके अगर आप निकालते हैं तो 8000 पेज निकालेगा। उसके बाद Canon की अगर हम बात करें तो 6000 ब्लैक एंड व्हाइट निकालेगा और 7000 कलर निकालेगा। यानी कि यहां पर अगर देखें तो Canon और HP लगभग लगभग सिमिलर रह रहे हैं। उसके बाद Brother की अगर हम बात करें तो Brother ब्लैक एंड व्हाइट 7500 पेज निकालेगा, इसका टैंक थोड़ा बड़ा होता है। और कलर की बात करें तो 15000 पेज निकालेगा, इसके टैंक बहुत बड़े होते हैं। उसके बाद अगर हम एप्सन की बात करें तो Epson 4500 page black and white निकालेगा और 7500 पेज जो है आपका कलर निकालेगा। तो एक बार फुलफिल करने के बाद यहां पर Brother सबसे ज्यादा पेज आपको निकाल करके दे रहा है। तो अब यहां पर यह कह देना सही नहीं होगा कि Brother सबसे बेस्ट प्रिंटर है। अब हम आते हैं अगले पॉइंट पर।
जो वो है प्रिंट रेजोल्यूशन, बहुत मायने रखता है। अगर आप क्वालिटी की बात करते हैं तो किस रेजोल्यूशन में प्रिंटर प्रिंट करके दे रहा है, ये बहुत बड़ा मायने रखता है। तो इसमें अगर HP की बात करें तो ये देता है आपको अड़तालीस सौ इंटू बारह सौ का डीपीआई और Canon देता है अड़तालीस सौ इंटू बारह सौ डीपीआई, यानी कि दोनों ही यहां पर सिमिलर हैं। उसके बाद Brother देता है छह हजार इंटू बारह सौ डीपीआई, यानी कि क्वालिटी यहां पर आपको बेस्ट मिलने वाली है। उसके बाद एप्सन की अगर हम बात करें तो सत्तावन सौ साठ इंटू चौदह सौ चालीस डीपीआई दे रहा है। तो यहां पर अगर क्वालिटी रेजुलेशन की बात करें तो यहां पर भी एप्सन जीत गया। तो अब ये जो क्वालिटी जो रेजुलेशन है, इसको हम कहां पर कितना बेनिफिट्स ले सकते हैं उसके ऊपर डिपेंड करेगा कि हमारे काम की है या नहीं है। और उसके लिए जो अगला पॉइंट है वह बहुत मायने रखता है। अगर आप मार्केट में काम कर रहे हैं, आपकी दुकान है, आपकी शॉप है, तो आपके लिए ये पॉइंट बहुत मायने रखता है। वो पॉइंट है पेज थिकनेस का, जीएसएम, कितना मोटा पेज ये प्रिंट कर सकता है, ये बहुत बड़ा मायने रखता है। ये प्रिंटर आपका कोई स्टूडियो है या फिर आपका कोई भी प्रिंटिंग शॉप है, आप दुकान पे काम, मार्केट में काम कर रहे हैं, तो आपके लिए ये जानना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। तो जो HP है और Canon है, इनका जो सारा जो कंपैरिजन आपने देखा वो HP और Canon बहुत ही कम मिला, बहुत ही लो मिला। यानी कि वो सारे कंपैरिजन में अगर देखा जाए तो Brother और एप्सन आगे रहे हैं, लेकिन यहां पर जो प्रिंट का जो थिकनेस है उसके अंदर ये HP और Canon बाजी मार जाते हैं, क्योंकि इसके अंदर आप 250 जीएसएम तक पेपर लगा सकते हैं, बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं आती। और ये जो मैं बता रहा हूं ये बिल्कुल प्रैक्टिकल है, ये कहीं लिखा हुआ नहीं है, ये बिल्कुल प्रैक्टिकल है जो मार्केट में हो रहा है, जो प्रॉब्लम आ रही है, जो प्रॉब्लम नहीं आ रही है, बिल्कुल प्रैक्टिकली। तो इन दोनों प्रिंटर में 250 जीएसएम तक प्रॉब्लम नहीं आनी है। उसके बाद जो Brother का प्रिंटर है, चूंकि स्पीड ज्यादा है, इनका स्पीड कम है, इसीलिए इनको दिक्कत नहीं होती होगी, जहां तक टेक्निकली अगर मुझे समझ में आता है। तो ये जो दो प्रिंटर है Brother और एप्सन, इनकी स्पीड बहुत ज्यादा है, तो मोटे पेज में इनमें प्रॉब्लम आ सकती है और आ रही है। उसका रीजन सिर्फ मुझे यही लगता है कि इसकी स्पीड ज्यादा है जिसके वजह से आ रही है। लेकिन अगर सच बताऊं तो Brother का प्रिंटर मैंने यूज नहीं किया है अब तक, लेकिन एप्सन, HP और Canon मैंने अपने लाइफ में बहुत ज्यादा यूज किया हुआ है, तो इसकी एक एक नस मुझे पता है कहां पर क्या प्रॉब्लम कर रहा है। Brother के प्रिंटर में मुझे पता नहीं है, क्योंकि अगर हम एप्सन की बात करें तो ये 180 जीएसएम, 180, 180 जीएसएम का पेपर जब आप इसमें लगाते हैं, यानी कुल मिलाकर के 180 जीएसएम तक पेपर आप इसके अंदर से प्रिंट कर सकते हैं।
अगर फोटो वगैरह निकालना है आपको तो उससे ऊपर ये फंसने लग जाता है, आपको प्रॉब्लम कर देगा। और Brother का एक्चुअल प्रैक्टिकली रिजल्ट हमको पता नहीं है। अगर आप फोटो प्रिंट के लिए लेना चाहते हैं Brother तो एक बार मार्केट से जरूर आप ट्राई कीजिएगा, या फिर जहां से भी ले रहे हैं वहां से जरूर आप पता करें कि कितने जीएसएम तक ये जो है एक्सेप्ट करता है। लेकिन चूंकि प्रिंट स्पीड जो है एप्सन के बराबर है, तो मुझे जहां तक लगता है कि ये भी 180 जीएसएम तक ही लेगा। तो ये तो रहा पेज की मोटाई। अगला पॉइंट जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है, आप लोगों का बहुत सारे सवाल भी होते हैं कि वारंटी एंड सर्विस, कि वारंटी एंड सर्विस किसका बेस्ट है। तो वारंटी लगभग सभी का वन ईयर होता है, किसी में कुछ पेज डिसाइड होते हैं, किसी में कुछ पेज डिसाइड होते हैं। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां पर जाकर के आप देख सकते हैं। लेकिन टाइम पीरियड की बात करें तो वन ईयर की सभी की वारंटी मिलती है। और बाकी सर्विस किसकी बेस्ट है, ये बहुत ही ज्यादा कमेंट आते हैं। तो ये एक्चुअली मैं बता दूं, ये हमेशा स्टेट स्टेट और डिस्ट्रिक्ट डिस्ट्रिक्ट वेरी कर रहा होता है, और सर्विस सेंटर किस डिस्ट्रिक्ट में किसके पास है उसका पर्सनल सर्विस बहुत बड़ा मायने रखता है। जैसे मान लीजिए अगर हमारे डिस्ट्रिक्ट में अगर एप्सन की बात करें तो कुछ दिन पहले जिसके पास था, कुछ साल पहले उसकी सर्विस अच्छी नहीं थी, लोग बहुत परेशान होते थे। लेकिन इस वक्त जिसका है वो इतनी अच्छी सर्विस देता है कि उससे सब लोग खुश हैं। तो जिस कंपनी का सर्विस मिलने में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो रही है किसी जिले में, तो वो ये सीधा कहता है कि इस कंपनी की सर्विस सही नहीं है। लेकिन ये कहना बिल्कुल गलत होगा, क्योंकि ये हमेशा डिस्ट्रिक्ट डिस्ट्रिक्ट वेरी कर रहा होता है, स्टेट स्टेट वेरी कर रहा होता है, और सबसे बड़ा जो डिफरेंसेस है वो उस पर्सनल उस बंदे पर डिपेंड करता है जिसने सर्विस सेंटर लिया हुआ है। लेकिन कहीं पर अगर किसी को सर्विस थोड़ी सी सही नहीं मिली तो इसका मतलब यह कह देना गलत होगा कि उस कंपनी की ही सर्विस खराब है। तो सर्विस मिला जुला करके इंडिया में सभी की एक जैसी हैं। बाकी आपके डिस्ट्रिक्ट में, आपके स्टेट में किसकी सर्विस अच्छी है वो आप पता करके आप उसको बाय कर सकते हैं। बाकी डिफरेंसेस की बात करें तो आप लोगों ने देख लिया। अब ओवरऑल समराइज करूं अगर मैं कि कौन सा प्रिंटर बेस्ट है, ये तो हमने देख लिया। स्पीड बहुत अच्छी है एप्सन का, तो एप्सन ले लें। रेजुलेशन की अगर बात करें तो एप्सन का रेजुलेशन बहुत अच्छा है, Brother का रेजुलेशन बहुत अच्छा है, तो हर मायने में देखा जाए तो ये अच्छे हैं, तो इनको ले लिया जाए। तो कहने का मतलब अगर आपका काम ए फोर साइज जो फोटोकॉपी पेपर होता है, जो नॉर्मल पेपर होता है, उस पर ही प्रिंट निकालने का है, चाहे वो कलर हो चाहे वो ब्लैक एंड व्हाइट हो, या फिर आप मैक्सिमम 110 जीएसएम, 140 जीएसएम, 160 जीएसएम, 180 जीएसएम तक अगर आप फोटो निकालना चाहते हैं तो आप बेहिचक होकर के एप्सन ले सकते हैं, Brother ले सकते हैं। आपको स्पीड फास्ट मिलने वाली है, क्वालिटी बेस्ड मिलने वाली है, नो डाउट बहुत अच्छी प्रिंट क्वालिटी मिलेगी एप्सन और Brother के अंदर, क्योंकि इसका रेजुलेशन बहुत अच्छा है। अगर फोटो निकालते हैं तो बहुत बेस्ट क्वालिटी मिलती है, लेकिन अगर वहीं पर मोटा पेज लगा देंगे तो आपके लिए प्रॉब्लम हो जाएगी। लेकिन प्रैक्टिकली अगर बहुत पतले पेज पर अगर आप देते हैं फोटो निकाल करके तो कस्टमर सेटिस्फाइड नहीं होता, कहता कैसा पेपर लगा दिए हैं। तो यहीं पर अगर आप 200 जीएसएम से लेकर के 250 जीएसएम तक अगर आप पेपर यूज करना चाहते हैं तो आप HP ले सकते हैं या फिर Canon ले सकते हैं। फोटो के लिए ये प्रिंटर बहुत जबरदस्त है। अगर आप फोटो का काम करना चाहते हैं, मैक्सिमम काम आपका स्टूडियो का है, पासपोर्ट साइज फोटो निकालना चाहते हैं तो आप HP या फिर Canon ही लें। मेरा ये बिल्कुल रिकमेंडेशन है आपको, बहुत ही सुखी रहेंगे, बहुत ही मजा आएगा आपको। लेकिन अगर सिंपल प्रिंट फोटोकॉपी वगैरह करना है, सिंपल प्रिंट आउट करना है, तो इससे आप थक जाएंगे, बहुत स्लो है ये प्रिंटर। आप डायरेक्ट एप्सन में या फिर Brother में चले जाएं, आप बहुत ही सुखी रहेंगे। तो दोस्तों ये थे कंपैरिजन। दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा, नेक्स्ट वीडियो आप किस पर चाहते हैं, कौन से प्रिंटर पर चाहते हैं, कौन से प्रिंटर का डिटेल्स चाहते हैं, कौन सा कंपैरिजन चाहते हैं, प्लीज आप कमेंट कीजिए, मैं उस पर वीडियो बनाने की कोशिश करूंगा। दोस्तों वीडियो कैसा लगा, अगर ये वीडियो वीडियो को लाइक कर दें, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें, और अगर पहली बार इस चैनल पर आए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कर दें ताकि हमारी सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। पूरी वीडियो देखने के लिए आप लोगों का दिल से धन्यवाद करता हूं। मैं मिलता हूं नेक्स्ट किसी और अच्छी इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ में। आपका दिन शुभ हो।